पृथ्वी पर सभी जीवित चीजों के जीवित रहने के लिए जल आवश्यक है। पानी का उत्पादन नहीं किया जा सकता, लेकिन प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त किया जाना चाहिए। पानी का दुरुपयोग करना छोड़ना, उसका सही नियोजन करना वर्तमान स्थिति की जरूरत है, ऐसा गोसीखुर्द परियोजना के मुख्य अभियंता आशीष देवगड़े ने कहा। जल जागरूकता सप्ताह के अवसर पर विदर्भ सिंचाई विकास निगम और भारतीय जल संसाधन संघ ने संयुक्त रूप से विष्णु जी की रसोई में जल रेसिपी प्रतियोगिता का आयोजन किया था। वह उस समय बात कर रहे थे।
दस समूहों की 50 महिलाओं ने प्रतियोगिता में भाग लिया और कम पानी का उपयोग करके विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ तैयार किए। इस अवसर पर लाभार्थी क्षेत्र विकास प्राधिकरण के अधीक्षक अभियंता उमेश चंद्र पवार, भारतीय जल संसाधन संस्थान केंद्र के अध्यक्ष संजय वानखेड़े, सचिव प्रवीण महाजन, प्रसिद्ध शेफ विष्णु मनोहर उपस्थित थे। इस अवसर पर बात करते हुए देवगड़े ने कहा कि राज्य में 2016 में शुरू हुआ जल जागरूकता सप्ताह लोगों में पानी के उपयोग के प्रति जागरूकता पैदा करने में उपयोगी साबित हो रहा है। 22 मार्च विश्व जल दिवस है। 16 से 22 मार्च तक पूरे राज्य में जल जागरूकता सप्ताह मनाया जाता है। पानी के उपयोग के बारे में व्यापक जन जागरूकता की जरूरत है। गर्मी के दिनों में ग्रामीण इलाकों में पानी की किल्लत हो जाती है। जरूरत पड़ने पर टैंकरों को पानी की कमी वाले क्षेत्रों में पानी उपलब्ध कराना होगा। इससे निजात पाने के लिए सभी को पानी का संयम से इस्तेमाल करना चाहिए। वहीं विविध उपक्रमों के माध्यम से जल प्रदूषण रोकना चाहिए, ऐसा आह्वान इस दरमियान देवगड़े ने किया। उन्होंने कहा कि कम पानी में अच्छे व्यंजन बनाने की अभिनव अवधारणा जल रेसिपी है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ दिशा हटवार, BCN news nagpur.